वहीं हर्याना के गुरुग्राम की बात करते हैं जहां जाडियों में चार साल की मासूम बच्ची का शव मिलने से संसनी फैल गई आपको बता दे कि दो दिन पहले ही सदर थाने इलाके में मासूम बच्ची के अपहरन का मामला दर्ज हुआ था साइबर सिटी गुरुगाम में नाबालिक मासूमों पर अध्याचार की घटनाएं खमने के नाम नहीं ले रही ताजा मामला ओमेक्स मोल के पास का है जहां पुलिस को जाडियों में चारवर्ष्य मासूम की लास मिलने की खबर भी लिखी जिसके बाद हरकत में आई पुलिस में तमाम बड़े अधिकारी मोके पर पहुँचे और मासूम बच्ची की पहचान चारवर्ष्य सोनम के तोर पर हुई आपको बता दे की चारवर्ष्य मासूम का अपहरन बीटे दो दिन पहले संदिक प्रस्पित्यों में सोना रोड के पास के इलाके से हो गया था और आज दो दिन बाद बच्ची की लाश मिलने से पुलिस की कादेशाली की अकीकत भी सामने आ गई वहीं इस संगीन मामले में गुर्गा पुलिस के परवक्ता और इस सहगल की माने तो बच्ची के शव को कबजे में ले पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया और पूरे मामले की चांच कंभीरता के साथ की जा रही है यह बच्ची जो है यह चोबिस तारीक शाम को घर से लापता होगी ती जिस समन में उसी टाम पर फायर दर्च करके करतीश चालू करती थी और इस बच्ची की आज सुबह यहां पर सोना रोड के पास डेड बाडी मिली है जिसका पोस्टम हो गया जैसे पोस्टम की जो भी जाएगी उस हिसा से कारवाई आगे की जाएगी जो भी इसके दोशी है उनको किसी भी आज़ बच्चा में जाएगा कि गले पे कुछ निशान थे बट उनका सा एक्जिप्ट डिटेल तो पोस्टम और एफसल रिपोर्ट जो है डॉक्टर भी उसके बाद ही पता चलेगा पुलिस ने अगर वाकई में इस चार वर्ष्य मासूम के अभारन की जाच गंबीरता के साथ की होती तो आज चार वर्ष्य मासूम चिंदा होती महीं पुलिसिया जाच में मासूम के गले पर भी गहरे निशानों से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कहीं न कहीं मासूम की हत्या गला तबा कर ही की गई होगी योगेश कुमार गुरुगरान समाचार एक्सप्रेस